क्या आपने कभी परियों को देखा है? शायद देखा ना हो, लेकिन दादी नानी की कहानियों और फिल्मी दृश्यों से परियों के रूप और काया को दिमाग में बसा जरूर लिया होगा। बचपन की कहानियों की परियां बड़े होने बचकानी बातों सी लगती हैं, जिनका सच्चाई से कोई वास्ता नहीं, लेकिन यादों में बसा उनका रूप रंग देखने की लालसा जरूर होती होगी। भारत में एक ऐसी जगह है जहां शायद आपको परियां देखने को मिल जाए। कहते हैं कि परियों ने यहां अपना देश बसा रखा है और परियां देखने को मिल सकती हैं। इस स्थान पर लोग परियों की पसंद नापसंद के मुताबिक ही रहते हैं। परियों का होना और दिखाई देना कितना सच है, इसकी पुष्टि तो नहीं की जा सकती, लेकिन स्थानीय लोगों के किस्सों, कहानियों और यहाँ के रहन सहन के बारे में सुनने के बाद एक उम्मीद के साथ परियों के देश की सैर करने जाया जा सकता है। खास बात यह है कि परियों के देश के नाम से मशहूर ये हिल स्टेशन दिल्ली से कुछ घंटों की दूरी पर स्थित है। आइए जानते हैं कि pariyon ka desh कहाँ बसा है और यहाँ कैसे पहुंचा जा सकता है। इस रहस्यमयी हिल स्टेशन की कहानी आपको यहाँ आने के लिए मजबूर कर सकती है। कहाँ है pariyon ka desh? उत्तराखंड के एक छोटे से हिल स्टेशन को pariyon ka desh कहा जाता है। इस हिल स्टेशन का नाम Khait Parvat है। Khait Parvat गढ़वाल जिले में स्थित है। Khait Parvat समुद्र तल से करीब दस हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ये पर्वत किसी जन्नत से कम नहीं लगता। कैसे पहुंचे Khait Parvat? Khait Parvat जाने के लिए उत्तराखंड के ऋषिकेश से सड़क मार्ग के जरिए गढ़वाल जिले के फेगोलीपट्टी के थात गांव तक किसी सवारी से पहुंच सकते हैं। टिहरी गढ़वाल तक आपको बस सेवा मिल सकती है। इसके अलावा टैक्सी या खुद की गाड़ी से भी जा सकते हैं। थात गांव के पास ही गुंबदाकार पर्वत है, जिसे Khait Parvat कहते हैं। क्या है मान्यता? लोगों का कहना है कि Khait Parvat पर अचानक ही परियां नजर आ जाती हैं। उनका मानना है कि परियां आसपास के गांवों की रक्षा करती हैं। कुछ लोग इन्हें परियां तो कुछ योगनियां और वनदेवियां भी मानते हैं। मंदिर भी रहस्यमयी। केवल Khait Parvat ही नहीं, थात गांव से करीब पांच किलोमीटर दूर स्थित खैटखाल मंदिर को भी रहस्यमयी माना जाता है। कहते हैं कि इस मंदिर में परियों की पूजा होती है और जून के महीने में मेला लगता है। यहाँ रहने के हैं कुछ नियम। यहाँ के लोगों का मानना है कि परियों को चटकीला रंग, तेज संगीत और शोर शराबा पसंद नहीं है, इसलिए यहाँ इन चीजों की मनाही है। घूमने आने वाले पर्यटकों को भी संगीत न बजाने की हिदायत दी जाती है। घूमने के लिहाज से यह स्थान हरियाली से घिरा, सुहाना मौसम और अद्भुत नज़ारों वाला है। Khait Parvat पर अखरोट और लहसुन की खेती भी होती है। कैंपिंग के लिए भी यहाँ आ सकते हैं, लेकिन सात बजे के बाद आपको कैंप से बाहर जाने की इजाजत नहीं मिलती है।